Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं। तो आज है थर्सडे और थर्सडे के दिन होता है physics का सेशन। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे आपका बायोलॉजी, थर्सडे, फ्राइडे physics और सैटरडे केमिस्ट्री होता है। इसके अलावा दिन के दो बजे ट्यूसडे के दिन मेरा एक सेशन होता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का और थर्स सैटरडे के दिन होता है Geography का। तो ये सारे सेशंस अभी मेरे द्वारा लिए जा रहे हैं, तो उनको भी आप गो थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा और भी हमारे मेंस के जो पार्ट्स हैं वो आपको बहुत जल्दी आने वाले हैं, तो मेंस के लिए भी हमारी पूरी प्लानिंग है, उस पर भी आपको बहुत जल्दी अपडेट मिल जाएगा। तो देखा जाए तो आज हमारा डे है physics का। physics में हमने कई टॉपिक्स पढ़े, उन टॉपिक्स के बाद आज जो है एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेंगे हम। वर्क एनर्जी पावर को हम कंप्लीट कर चुके थे। अब physics का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से क्वेश्चंस अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है, तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है जिसको कहा जाता है circular motion. Circular motion मतलब कोई भी चीज़ जब किसी सर्कुलर पाथ में मूव करती है तो उसके अंदर जो motion होता है उसको circular motion कहा जाता है। और हिंदी में इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, तो इसी को कहा जाता है वृत्तीय गति। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जहां से शुरू हो रहा है वहीं पर जाकर पहुंच जाए किसी वृत्ताकार मार्ग पर। जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर घूमती है तो उसमें होने वाली गति को आप क्या कह देते हैं, वृत्तीय गति कह देते हैं। मतलब if a body moves in a circular path the motion done by that body is known as circular motion. तो आज हम बात किसकी करने वाले हैं, इसी circular motion की करने वाले हैं। तो physics का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां से चीजें आपको आती हैं एग्जाम्स में। इसके दो इंपॉर्टेंट फोर्स हैं जो आज हम समझेंगे, जिसको कहा जाता है अभिकेंद्रीय बल और उपकेंद्रीय बल, मतलब सेंट्रिपिटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बारे में आज अच्छे से डिटेल में समझेंगे। तो इस लेक्चर को आखिरी तक जरूर देखिए, जो भी डाउट्स होंगे कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिखेंगे, और भी कोई तरह की समस्या है तो वो भी बताएंगे। इसके अलावा इस लेक्चर रिलेटेड अगर और भी कोई तरह के इश्यूज हैं, डाउट्स हैं, इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं। पीडीएफ के लिए अगर जो है आपको कोई भी तरह से इश्यूज आ रहे हैं तो टेलीग्राम चैनल पर भी आप विजिट कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल आप सर्च करेंगे एम ट्वेंटी सेवन श्रीवास्तव से, इन ये टेलीग्राम का लिंक है, इसको आप सर्च करेंगे तो आपको वो चैनल भी मिल जाएगा, वहाँ पे मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा। तो आज बात करने वाले हैं किसी चीज़ की, तो हम बात करने वाले हैं circular motion की। तो देखा जाए तो जब कोई बॉडी circular motion करती है तो उसमें एक फोर्स आता है जिसको क्या कहा जाता है, सेंट्रिपिटल फोर्स। तो सबसे पहली जो चीज़ थी हमारी वो क्या है, circular motion है।
इसके बाद इस फोर्स पर आते हैं तो आपको ये समझ में आएगा। circular motion का मतलब मैंने आपको शुरू में ही बताया कि हम किसकी बात कर रहे हैं, वृत्तीय गति की बात कर रहे हैं। मतलब कोई भी वस्तु जब वृत्ताकार मार्ग पर घूमेगी, कोई जैसे बॉडी है तो ये बॉडी अगर किसी सर्कुलर पाथ पर मूव कर रही है तो ये कैसा motion कर रही है, ये एक तरह का motion कर रही है जिसको हम क्या कहेंगे, circular motion या वृत्तीय गति कह रहे हैं। अब देखा जाए तो ये सर्कुलर पाथ पर ही क्यों मूव करती रहती है, ये क्वेश्चन अराइज होता है। ये इस वृत्ताकार मार्ग पर ही क्यों घूम रही है, ये अगर कहीं से मूव कर रही है तो ये जो है ये सीधी क्यों नहीं जा रही है। जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है कि इसकी अगर हम बात करें तो ये यहाँ से आगे क्यों नहीं जा रही है, तो इसके पीछे कुछ ना कुछ रीजन है कि ये जो है बार बार यहाँ आने पर अपना डायरेक्शन यहाँ बदल दे रही है, फिर इसको यहाँ जाना चाहिए था, फिर इसने डायरेक्शन बदल दिया, फिर इसको यहाँ जाना चाहिए था, फिर इसने डायरेक्शन बदल दिया। तो ये बार बार अपना डायरेक्शन जो है वो बदलती जा रही है। ये क्या कर रही है, डायरेक्शन बदल रही है और एक सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है। तो ये किस चीज के कारण कर पाती है कोई भी चीज, तो वो एक फोर्स होता है जिसको कहा जाता है सेंट्रिपेटल फोर्स। सेंट्रिपेटल फोर्स के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहली चीज, मतलब कोई भी चीज अगर circular motion कर रही है, अगर वो circular motion मतलब वो वृत्तीय गति कर रही है, तो वृत्तीय गति क्यों कर रही है, क्योंकि उस पर कोई एक फोर्स लग रहा है, उस पर एक फोर्स लगाया जा रहा है, उस फोर्स को कहा जाता है सेंट्रिपेटल फोर्स। सेंट्रिपेटल फोर्स को ही कहा जाता है अभिकेंद्रीय बल। अभिकेंद्रीय बल मतलब उसके केंद्र की ओर लगने वाले बल को हम अभिकेंद्रीय बल कह देते हैं। तो यहां पर हम उसी चीज की बात कर रहे हैं कि यहां पर क्या हो क्या रहा है कि इस वस्तु के बीचों बीच, इसके बीचों बीच इस पर एक बल लगाया जा रहा है जिसके कारण ये सीधी दिशा में नहीं जा पा रही है, कहीं पर भी आगे नहीं जा पा रही है। तो ये क्यों नहीं जा पा रही है, क्योंकि यहां पर इसके अंदर जो है एक सेंट्रिपेटल फोर्स लग रहा है जिसको हम हिंदी में कह देते हैं क्या आपका अभिकेंद्रीय बल। तो अभिकेंद्रीय बल क्या है ये आप ध्यान से समझते हैं। तो अभिकेंद्रीय बल जो होता है कि कोई भी वस्तु जब किसी वृत्ताकार मार्ग पर घूमती है तो उस पर केंद्र की ओर से लगने वाला एक बल होता है जो बीचों बीच उसको खींचकर रखता है और उसको बनाए रखता है, उसको कहा जाता है अभिकेंद्रीय बल। जैसे आप क्या करें, एक पत्थर लें, उसको रस्सी से बांधें और हाथ से घुमाना चालू करें, तो हाथ से वो घूमता रहेगा। क्यों घूमता रहेगा? क्योंकि आप उसको एक बल दे रहे हैं, वो आपके हाथ से छूट कर नहीं जा रहा है क्योंकि आपने हाथ से उसको पकड़ रखा है, जकड़ रखा है, और आप एक बल भी दे रहे हैं कि वो घूमता भी रहे, तो उसके अंदर motion तो हो रहा है लेकिन वो circular motion हो रहा है। अब देखिए यहां से एक क्वेश्चन बनता है physics में कि आप जब उस वस्तु को छोड़ देते हैं तो जैसे कि आपका वो पत्थर छूटा, तो पत्थर छूटने के बाद सीधी दिशा में क्यों गया? इसका रीजन अगर हम को कोई पूछे कि वो सीधे दिशा में क्यों जा रहा है, तो उसका आंसर याद रखना, वो इसलिए जा रहा है क्योंकि वहां पर न्यूटन का लॉ लग रहा है जिसको कहा जाता है इनर्शिया। इनर्शिया का मतलब क्या था?
इनर्शिया का मतलब था जड़त्व। जड़त्व का मतलब था कि कोई भी वस्तु अपनी ही अवस्था में रहना चाहती है, जिस पोजीशन में है। जैसे ये motion कर रही है तो ये motion करती रहेगी, कब तक? जब तक इस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना आए। मतलब ये पत्थर जो है आप जो घुमा रहे हैं वो घूमता रहेगा, कब तक? जब तक वो किसी दूसरी चीज से जाकर टकरा ना जाए। इसके कारण वो सीधा चलता रहता है, तो वहां पर इनर्शिया का भी कॉन्सेप्ट लगता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर आप तो पढ़ा रहे हैं सेंट्रिपिटल फोर्स, हमने तो सेंट्रीफ्यूगल सुना हुआ है। तो सेंट्रिपिटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होते हैं, ये सेंट्रीफ्यूगल के कारण भी होता है जो थोड़ी देर में समझेंगे। लेकिन अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि भाई ये वस्तु सीधे आगे क्यों चली गई, क्योंकि इनर्शिया भी लग रहा है इस पे, उसमें पूछा जाए कौन से फोर्स के कारण आगे गई, तो वहां पर सेंट्रीफ्यूगल होगा जिसको उपकेंद्रीय बल कहा जाता है। लेकिन इसमें क्यों आगे जा रही है, तो ये जो है सीधी दिशा में इसलिए जाती है क्योंकि उसके ऊपर लग रहा होता है इनर्शिया। और इनर्शिया जो होता है वो किसी वस्तु को अगर रेस्ट में है तो रेस्ट में रखता है, मतलब स्थिर अवस्था में तो स्थिर अवस्था में रखेगा। कोई वस्तु अगर गतिमान अवस्था में जाना चाहती है तो उसको गतिमान अवस्था में रखेगा। तो ये जो चीज होती है इस हिसाब से आपका सेंट्रिपेटल फोर्स काम करता है। अब देखिए ध्यान से, यहां पर जो मैंने बातें करी हैं उनको तो आपने समझा कि सबसे पहली हमने बात करी किसकी, circular motion की। अगर कोई वस्तु वृत्ताकार मार्ग में घूम रही है तो उसके अंदर कौन सा motion है, circular motion है। लेकिन वो उस मार्ग पर घूमती ही रहेगी, वो ऐसा क्यों हो पा रहा है, तो वो एक बल के कारण हो पा रहा है जिसको कहा जा रहा है अभिकेंद्रीय बल या सेंट्रिपिटल फोर्स। अब सेंट्रिपिटल फोर्स को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, फिर इसी का एक ऑपोजिट फोर्स की भी बात करेंगे जिसको सेंट्रीफ्यूगल कहा जाता है। लेकिन सेंट्रीफ्यूगल समझने से पहले आप सेंट्रिपिटल को अच्छे से देखिए। सेंट्रिपिटल क्या होता है, जैसे मैंने अभी पत्थर वाला एग्जाम्पल दिया, तो पत्थर में आपका हाथ जो था वो उसको खींच कर रख रहा था और जो बल लग रहा था वो कौन सा बल था, सेंट्रिपिटल फोर्स। तो मतलब कोई भी चीज जब भी किसी सर्कुलर पाथ पर मूव करेगी तो उसको जो अंदर की ओर खींचेगा वो है सेंट्रिपिटल फोर्स। तो सेंट्रिपिटल फोर्स को आप सिंपल वर्ड्स में क्या कह सकते हैं, बहुत ही आसान शब्दों में क्या कह सकते हैं, तो इसकी सबसे पहले डेफिनेशन देखिए। Centripetal force is the component of force acting on an object in curvilinear motion which is directed towards the axis of rotation or center of curvature. मतलब बहुत ही सिंपल भाषा में बोलें तो अगर कोई वस्तु सर्कुलर पाथ पर मूव कर रही है तो सेंटर की तरफ लगने वाले फोर्स को आप क्या कह देते हैं, आप कह देते हैं अभिकेंद्रीय बल। और इस अभिकेंद्रीय बल के कारण ही, इस सेंट्रिपिटल फोर्स के कारण ही वो वस्तु कैसे घूम पाती है, वो एक सर्कुलर पाथ में मूव करती है। नहीं तो वो कैसी मूव करने लगेगी, एक सर लीनियर motion होने लगेगा, वहां पर लीनियर motion होगा, वहां पर circular motion नहीं होगा। मतलब वहां पर जो होगी वो कैसी गति होगी, वो रेखीय गति होगी।
ना कि आपका circular motion. तो circular motion, कोई चीज सर्कल में घूम पा रही है तो वो किसके कारण पॉसिबल है? वो एक फोर्स के कारण पॉसिबल है जिसको सेंट्रिपिटल फोर्स कह रहे हैं। हिंदी में इसी चीज को देखा जाए तो अभिकेंद्रीय बल वक्रता गति में किसी वस्तु को कार्य करने वाला वो घटक है जो घूर्णन अक्ष या वक्रता केंद्र की ओर निर्देशित होता है और उस वस्तु को हमेशा क्या करके रखता है, एक सर्कुलर पाथ पर ही मूव कराकर रखता है। तो इस फोर्स को क्या कह दिया जाता है? इस फोर्स को कह दिया जाता है सेंट्रिपिटल फोर्स। अब सेंट्रिपिटल फोर्स बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं। जैसे आपको समझने के लिए ये फोर्स जो है एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं देता हूं यहाँ पे। जैसे जो बच्चे घरों में रहते हैं, मतलब जो अपने मदर फादर के साथ घर पे रहते हैं, पेरेंट्स के साथ रहते हैं, तो उनको बाहर जाने का काफ़ी मन होता रहता है कि दूसरी सिटी में जाएं, वहाँ सेटल हों, वहाँ पे तैयारी करें या पढ़ाई करें। तो वो बार-बार अपने पेरेंट्स से बोलते रहते हैं क्या कि हमें बाहर भेज दो या हमें यहाँ पर जाना है, हमें घर में कम रहना है। तो वो एक फोर्स होता है जो घर वाले भी आपको रोक कर रखते हैं कि आप घर में ही रहिए, यहीं पढ़िए, सारी व्यवस्था तो यहीं पर है, हम लोग भी यहीं हैं। तो आपका जो मन है वो बाहर खींचता रहता है, लेकिन जो आपको घर में खींच कर रखते हैं वो कौन सा फोर्स है? सेंट्रिपिटल फोर्स है। तो आप अपने घर के बाहर भागना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इससे बाहर निकल जाएं एकदम कहीं भी, लेकिन आपको बार-बार सेंटर से एक फोर्स लगाया जा रहा है कि कहीं नहीं जाना है, यहीं पर ही घूमते रहना है। तो ये एक फोर्स है जो आपको उसी के अंदर आपको मेंटेन करके रखता है। कई बार डिसिप्लिन के लिए भी जरूरी होता है। तो ये जो फोर्स है सेंट्रिपिटल फोर्स है कि वो आपको जो है बाहर नहीं जाने दे रहा है। लेकिन क्या होता है कि जब आपको कोई पकड़ कर रख रहा है, मान लिया जाए कि आप तो घर पे रह रहे हैं, लेकिन कई ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो कहीं बाहर रहकर भी तैयारी कर रहे होंगे, तो अब उनके साथ क्या है, तो वो तो पहले ही बाहर आ चुके हैं, तो बाहर आ चुके हैं तो वो तो अपने पेरेंट्स से नहीं बोलते होंगे कि हमें बाहर भेजा जाए। तो मतलब उनके ऊपर क्या सेंट्रिपिटल फोर्स लग रहा है? तो नहीं लग रहा है। तो वो क्या जिद करेंगे कि हमें बाहर जाने दिया जाए? नहीं करेंगे। तो देखा जाए तो जो सेंट्रिपिटल फोर्स है वो आपके पेरेंट्स हैं जो आपको खींच कर रख रहे हैं, लेकिन जो आपका, जो लोग बाहर रह रहे हैं उनके ऊपर तो ये सेंट्रिपिटल फोर्स नहीं लग रहा है। तो वैसे ही अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव नहीं करेगी तो उसके ऊपर कभी भी क्या नहीं होगा, सेंट्रिपिटल फोर्स नहीं लगेगा। ध्यान से समझिए इस चीज को। यहां पर एक बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। यहां पर हम बात कर रहे हैं किस फोर्स की, सेंट्रिपिटल फोर्स को, जिसको आप समझ पा रहे हैं अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। इसको क्या कहा जाता है, अभिकेंद्रीय बल। इसका ही एक स्यूडो फोर्स होता है मतलब इसका ही उल्टा एक और फोर्स पढ़ते हैं हम, उसको कहा जाता है सेंट्रीफ्यूगल, अप केंद्रीय बल। इसको ध्यान से देखिए, सेंट्रिपिटल फोर्स से ही ऑपोजिट होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो जो मैंने एग्जाम्पल दिया कि किसी के अंदर सेंट्रिपिटल फोर्स कब होगा, जब वो किसी एक पाथ पर घूम रहा होगा और उसको कोई उस पाथ पर रहने के लिए मजबूर करेगा। जैसे आपने घर का एग्जाम्पल देख लिया कि आपके पेरेंट्स आपके ऊपर, जो बच्चे घर पे रह रहे हैं उन पे कौन सा फोर्स लग रहे हैं, सेंट्रिपिटल फोर्स। तो वो चाहते हैं कि घर से भागे, घर से निकले, तो वो कौन सा फोर्स है, वो है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो वो उन्हीं के ऊपर अप्लाई होगा ना जिनके ऊपर क्या है, जो इस सर्कुलर पाथ में या जो जकड़े हुए हैं, जो बंधे हुए हैं, वही चाहते हैं कि छूटना। मतलब अगर कोई जेल में कैदी है तो वही चाहेगा ना कि भाई मुझे छोड़ दिया जाए, मुझे जो है आज़ादी मिले। लेकिन जो आज़ाद है वो किस चीज़ की आज़ादी मांगेगा। तो वैसे ही याद रखिए कि जब कोई पाथ सर्कुलर पाथ में मूव करता है तो उसके ऊपर ऑटोमेटिकली क्या लग जाता है, सेंट्रिपिटल फोर्स, जो उसको सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए मदद करता है। लेकिन साथ ही साथ एक स्यूडो फोर्स, स्यूडो का मतलब होता है झूठा, मतलब वो रियल में नहीं है, वो रियल में नहीं मिलेगा। वो कब मिलेगा, जब ये होगा, मतलब जब किसी चीज पर सेंट्रिपिटल लग रहा होगा तभी उसके ही ऑपोजिट अमाउंट पर, जैसे कि एक चीज तो इसको अंदर रहने के लिए मजबूर कर रही है लेकिन ये चाहता है कि बाहर निकलना, तो जब सेंट्रिपिटल फोर्स डेवलप होता है तभी कौन सा फोर्स आ जाता है, सेंट्रीफ्यूगल, जो बाहर निकलने के लिए मजबूर करता है। तो जब भी कोई चीज सर्कुलर पाथ पर मूव करेगी तो वहां दो फोर्स होंगे, एक सेंट्रिपिटल फोर्स होगा, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा। जो मैंने एग्जाम्पल दिया घर का, कि घर में जब आप रह रहे होंगे तभी तो आप बाहर जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन जो पहले से बाहर रह रहे होंगे उनको तो कोई फोर्स ही नहीं है, तो वहां पर जो है ना सेंट्रीफ्यूगल होगा, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल को स्यूडो बोला गया, झूठा बोला गया, आभासी बोला गया, वर्चुअल बोला गया, कि जहां सेंट्रिपिटल होता है, जहां किसी की को लग रहा है कि भाई ये बंदिशें हैं हमारे ऊपर, तो वो बंदिशों से छूटना चाहता है, लेकिन किसी पे कोई बंदिशें ही नहीं है तो फिर कैसे छूटेगा। तो इसलिए जब सेंट्रिपिटल डेवलप हो जाता है तभी आता है सेंट्रीफ्यूगल, मतलब अभी केंद्रीय के कारण ही आएगा उपकेंद्रीय बल। तो ये याद रखेंगे कब होगा। तो इसकी पहली शर्त है कि कोई भी चीज कैसी मूव करनी चाहिए, सर्कुलर पाथ में मूव करनी चाहिए, तभी होता है ऐसा। तो ये बात समझ में आ गई होगी आपको। इसके बाद देखिए यहां से हम आगे बात करते हैं, तो इसमें जो है जैसे आपने कभी मौत का कुआं देखा होगा, तो मौत के कुएं में आपने देखा होगा गाड़ियां जो होती हैं ये सर्कुलर पाथ पे मूव करती रहती हैं, और ये सर्कुलर पाथ पर मूव करने के बाद वो अपने आप को बैलेंस भी करती हैं। तो यहां पर भी क्या हो रहा है, एक तरीके से circular motion हो रहा है। circular motion का मतलब यहां पर हो रही है वृत्तीय गति, अब देखिए जाए तो इस circular motion में अगर किसी को स्पीड नापनी है तो एक मीटर आता है मार्केट में जिसको कहा जाता है टेकोमीटर। ये टेकोमीटर जो होता है ये क्या करता है, तो ये जो है आपका किसी भी सर्कुलर पाथ में कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होगा तो उस सर्कुलर पाथ में मूव हो रहे ऑब्जेक्ट की स्पीड को नाप लेगा। मतलब किसी की भी गति को नापने में काम करता है कौन सा मीटर, टेकोमीटर। कब? जब किसी के अंदर circular motion हो। अब देखा जाए तो circular motion के कारण ये गाड़ी सीधी नहीं जा रही, बार बार घूम जा रही है, क्योंकि बनाया भी ऐसे ही जाता है। लेकिन यहां पर ये सर्कुलर पाथ पे मूव क्यों हो पा रही है, तो ये हो पा रही है सेंट्रिपिटल फोर्स के कारण। ध्यान से समझ लीजिए किसके कारण, सेंट्रिपिटल फोर्स के कारण, जो अभी मैंने आपको बताया अभिकेंद्रीय बल। तो ये अभिकेंद्रीय बल के कारण जो है ये गाड़ियां इस तरीके से घूमती हैं। जहां इनका बैलेंस बिगड़ा, जहां पर सेंट्रिपिटल सेंट्रीफ्यूगल का बैलेंस बिगड़ा, तो ये जो है अनबैलेंस हो जाते हैं। तो कोई भी चीज सर्कुलर पाथ पे मूव कर पा रही है तो वो क्यों मूव कर पा रही है, क्योंकि सेंटर की तरफ जो है एक फोर्स लग रहा है जिसको सेंट्रिपिटल फोर्स या अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। अब देखा जाए तो भाई सेंट्रिपिटल फोर्स का आपको फॉर्मूला पूछा जा सकता है कि भाई जैसे आप किसी सर्कल की तरफ घूम रहे हैं तो इस सर्कल का जो है एक कोई ना कोई रेडियस होगा जिसको आर से आप बताते हैं। इसके अलावा ये जो है इसका पूरा का पूरा सरकमफ्रेंस भी होगा और इसी पाथ पर तो आप मूव कर रहे हैं। अब आप अलग अलग पोजीशंस पे हो सकते हैं। तो इसके लिए जो है आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही है, ये तो बल ही है। तो बल की यूनिट तो मैं आपको बता चुका हूं क्या होती है, न्यूटन होती है। लेकिन आपको नॉर्मल केस में पता है कि फोर्स क्या होता है, तो फोर्स होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। मास आपसे कोई पूछेगा तो आप यही बताते हैं कि फोर्स क्या होता है, मतलब बल क्या होता है, तो बल होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण। तो ये इसकी यूनिट भी मैंने आपको बताई थी, केजी पर मीटर सेकंड स्क्वायर, जिसको ये क्या कह दिया जाता है, न्यूटन कह दिया जाता है। लेकिन यहां पर जो बात हो रही है वो किसकी हो रही है, सेंट्रिपिटल फोर्स की हो रही है, अभिकेंद्रीय बल की हो रही है। अभिकेंद्रीय बल का भी एक फॉर्मूला होता है, उसको भी ध्यान से देख लीजिए। तो in the absence of this force the object can not move on a circular path. तो सबसे पहली चीज ये देखिए, इसका एक फॉर्मूला होता है, ये मैं पहले बता दे रहा हूं फिर कंडीशंस बता देता हूं। इसका जो फॉर्मूला है, फोर्स होता है M V square by R. अब देख लेते हैं ये वी स्क्वायर और आर क्या है। तो वी का मतलब है वेलोसिटी, वेग। तो देखा जाए तो ये वस्तु क्या है, जब घूम रही होगी तो इसके पास कुछ ना कुछ वेग होगा, तो ये भी एक चीज होती है। इसके अलावा आर क्या है, तो आर रेडियस हो गया। इसके अलावा एम क्या है, तो एम जो है, जो भी वस्तु घूम रही है उसके अंदर कुछ ना कुछ तो मास होगा, द्रव्यमान होगा। तो देखा जाए तो ये फॉर्मूला होता है सेंट्रिपिटल फोर्स का। यूनिट आप वही रहेगी जो कि पहले रहती है। जैसे देखा जाए तो आप यहां पर देख सकते हैं केजी मीटर, ये मास की क्या हो जाएगी केजी, वी स्क्वायर का मतलब है वेलोसिटी का स्क्वायर, और वेलोसिटी होती है मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर कर दीजिए तो ये हो जाएगा metre square per second square. लेकिन नीचे आर है तो ये आर भी एक मीटर होगा, तो एक मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो केजी पर मीटर सेकंड स्क्वायर की यूनिट न्यूटन ही होती है, तो केंद्रीय जो आपका भी केंद्रीय बल है उसकी भी यूनिट वही रहेगी। अब देखिए यहां पर एक चीज लिखी है, in the absence of this force the object can not move on a circular path. अगर के अभिकेंद्रीय बल नहीं होगा, अगर आपका सेंट्रिपिटल फोर्स नहीं होगा, तो कोई भी वस्तु कैसे नहीं मूव कर पाएगी, किसी सर्कुलर पाथ पर, किसी वृत्ताकार मार्ग पर नहीं घूम पाएगी। और if a body of mass m is moving with a circular path और रेडियस, सर्कुलर पाथ पर अगर वो वेलोसिटी v से जो है r रेडियस में मूव करेगी तो उस पर जो सेंट्रिपिटल फोर्स रिक्वायर्ड होगा वो आपका क्या होगा, F is equals to m v square by r होगा। ये v का स्क्वायर है, इससे कंफ्यूज नहीं होंगे, यहां से देख लेंगे। तो हिंदी में क्या बोला जाए इसको, तो हिंदी में भी देख लीजिए। इस बल के अभाव में वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर नहीं चल सकती। यदि कोई m द्रव्यमान का पिंड v से r त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पर चल रहा है तो उस पर कार्यकारी वृत्त के केंद्र की ओर जो आवश्यकता अभिकेंद्रीय बल है वो है F is equals to m v square, जो होता है m v square by r होता है। तो इसको ध्यान से नोट कर लीजिए। जो भी स्टूडेंट्स थे, कई स्टूडेंट्स का ऐसा था कि सर हम नोट्स जो है बना रहे हैं, तो नोट्स आप लोग बिल्कुल इससे क्रिएट कर लीजिए। इसलिए मैंने कुछ चीज़ें लिखना स्टार्ट करी हैं कि आपको और भी जो भी आपके सजेशंस होंगे उस हिसाब से जो भी आपको लगता है वो आप मुझे बता दीजिएगा। तो <clears throat> जिनके पास नोट्स वगैरह नहीं है वो आप ले सकते हैं, बाकी पीडीएफ मैं अपलोड कर ही देता हूँ, लेकिन हैंड रिटन अगर आप बना रहे हैं जो स्टूडेंट्स, बहुत अच्छी बात है, आगे तक काम आएगा। तो ये बात आपको यहाँ समझ में आ गई होगी कि हमने क्या बात करी कि भाई अगर कोई भी वस्तु वृत्ताकार मार्ग पे घूम रही है तो उस पर क्या होगा, सेंट्रिपिटल होगा ही होगा, अभिकेंद्रीय बल होगा ही होगा, और उसी से जुड़ा हुआ एक आभासी, एक जो है झूठा या स्यूडो फोर्स भी डेवलप हो जाता है जो किसी चीज को बाहर लाने में मदद करता है, उसको क्या कह दिया जाता है, उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है। तो अब जो है हम बढ़ रहे हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की तरफ। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जिसको क्या कहा जाता है, अपकेंद्रीय बल कहा जाता है। तो इस अपकेंद्रीय बल के बारे में बात करेंगे। तो अपकेंद्रीय बल क्या है कि जैसे कि कोई इस झूले पे झूल रहा है, तो ये झूला अगर टूट जाए तो टूटने के बाद ये जो आगे जाएंगे, जिस बल के कारण जाएंगे वो बल कौन सा होगा, सेंट्रीफ्यूगल होगा। लेकिन पूछा जाए ये किस चीज के कारण जाएंगे, तो ये इनर्शिया के कारण जाएंगे। इनर्शिया मतलब जड़त्व के कारण, क्योंकि ये क्या थे, ये motion में थे, तो ये चाहेंगे कि ये गतिमान अवस्था में ही रहें, और वो एक फोर्स लग जाता है जो सेंट्रीफ्यूगल होता है। तो सेंट्रीफ्यूगल को सबसे पहले क्या बोला जाएगा, ये असल में क्या फोर्स है, कोई नहीं है, ये है स्यूडो फोर्स, मतलब ये झूठा है, झूठा बल है या आभासी बल है, ये कब आता है? जब किसी वस्तु पर सेंट्रिपिटल लग रहा हो, मतलब अभिकेंद्रीय लग रहा हो। अभिकेंद्रीय कब लग रहा होगा? जब वो एक सर्कुलर पाथ पे मूव कर रही हो, कोई भी वृत्ताकार मार्ग पे मूव कर रहा हो। तो वृत्ताकार पाथ पर जब कोई वस्तु चलेगी तो उसके अंदर क्या होगा? उसके अंदर होगा अभिकेंद्रीय बल। When a body moves in a circular path it have centripetal force. और जब किसी के पास सेंट्रिपिटल या अभिकेंद्रीय बल होगा तो उतने ही बराबर का विपरीत दिशा में क्या लग जाता है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जो कि एक स्यूडो फोर्स है, जो रियल सेंस में नहीं होता है, जो रियल सेंस में नहीं होगा, मतलब वो स्यूडो है, मतलब वो देखने में तो नहीं है, वो एक्चुअल में नहीं होता है। वो जब सेंट्रिपिटल किसी में डेवलप होता है तो उसी के ऑपोजिटली डेवलप होता है। जैसा मैंने आपको बताया था, आप घर में हैं तभी तो आपकी इच्छा होगी कि आपको बाहर जाने मिले, आप बाहर ही हैं तो फिर कौन आपको कहेगा। तो सेंट्रिपिटल के कारण जब किसी चीज पर सेंट्रिपिटल लगने लगता है तब उसी के बराबर ऑपोजिट डायरेक्शन में विपरीत दिशा में लगने वाला, उसी के बराबर वाला सेंट्रीफ्यूगल होता है। तो सेंट्रिपिटल सेंट्रीफ्यूगल का अगर फॉर्मूला आता है तो आप लिखेंगे वही M V square by R ही लिखेंगे, फॉर्मूले में कोई बदलाव नहीं होगा, डेफिनेशन में जरूर होगा। डेफिनेशन क्या कहती है? Centrifugal force is a force that arise from the body inertia. अब देखिए ये किसके कारण था, तो मैंने शुरू में ही बताया इनर्शिया के कारण। And appears to act on a body that is move on a circular path which is directed away from the center towards the body is moving. मतलब अपकेंद्रीय बल एक बल है जो शरीर की जड़ता से उत्पन्न होता है और शरीर पर कार्य करता है, प्रतीत होता है, जो कि गोलाकार पथ पे घूम रहा हो, उसे केंद्र से दूर की ओर चारों ओर घुमा रहा हो। मतलब जैसे कि कोई वस्तु ये इस पाथ पर घूम रही है तो इसको बाहर ले जाने में, इससे बाहर ले जाने में जो मदद कर रहा है वो बल है आपका अभिकेंद्रीय बल। और वो अभिकेंद्रीय बल किस पर निर्भर है? तो इनर्शिया पर निर्भर है, जड़त्व पर निर्भर है। तो जड़त्व का मतलब कोई वस्तु अगर रेस्ट पे है तो वह रेस्ट पे रहेगी, अगर वो motion में है तो वो motion में रहेगी, स्थिर अवस्था में है या गतिमान अवस्था में है तो वही अवस्था में रहने देने वाली जो चीज़ है उसको जड़त्व या इनर्शिया कहते हैं। ये चीज़ हमने पढ़ी। अब देखा जाए तो भाई जो सेंट्रीफ्यूगल होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करें तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में अगर आप बात करेंगे तो आपके घरों में जो वॉशिंग मशीन है, इस वॉशिंग मशीन का जो ड्रायर है वो ड्रायर कैसे काम करता है? वो घूमता तो सर्कुलर ही है बहुत तेजी से, तो वो बहुत तेजी से घूम रहा है। अब इस पे घूमते समय कौन सा फोर्स आ गया? सेंट्रिपिटल फोर्स आ गया। सेंट्रिपिटल फोर्स का मतलब अभिकेंद्रीय बल आ गया। जब इस पे अभिकेंद्रीय बल आया तो उतने ही बराबर का विपरीत दिशा में लगने वाला कौन सा आएगा? उपकेंद्रीय बल आएगा, जिसको सेंट्रीफ्यूगल कहा जाएगा। तो इसलिए वॉशिंग मशीन में क्या होता है, जब सर्कुलर पाथ है तो सेंट्रिपिटल तो है, लेकिन सेंट्रीफ्यूगल यहाँ क्या काम कर रहा है? तो सेंट्रीफ्यूगल के ड्रायर में ये किया जाता है कि वॉशिंग मशीन जो होती है आपकी, उस वॉशिंग मशीन में छोटे-छोटे ऐसे पोर्स दे दिए जाते हैं, छेद दे दिए जाते हैं।
इन पोर्स में क्या होता है, जब वो घूमता है आपका कपड़ा जो अभी गीला है तो वो तेजी से जब घूमता है तो इसी पोर से क्या होता है, जो वाटर होता है वो आपने देखा होगा ड्रायर से बाहर आने लगता है। तो जो आपका वॉशिंग मशीन का ड्रायर है वो भी किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर काम करता है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स वहां पर भी लग रहा होता है जिसके कारण आपके कपड़े सूख पाते हैं। दूसरा अगर हम बात करें cream separator machine, cream separator machine जो होती है इसमें क्या होता है, तो मिल्क से जो क्रीम निकाली जाती है वो भी किस विधि से निकाली जाती है, तो सेंट्रीफ्यूगल तरीके से निकाली जाती है। इसको समझने के लिए आपने देखा होगा पहले जो होता था, जो दूध होता था उसको मथा जाता था, काफ़ी ऐसे मथनी होती थी, उसको काफ़ी टाइम जो है सर्कुलरली घुमाया जाता था और उससे मक्खन निकलता था। लेकिन आजकल तो मशीन्स आ गई हैं तो ये बहुत तेज़ी से circular motion करती हैं। इसके अंदर भी कुछ ऐसे गैप्स होते हैं जिनसे क्रीम सेपरेट होकर निकल जाती है और क्रीम जो होता है ये सेपरेटर हो जाता है, जिसको आपने सेपरेटा भी सुना होगा कि मिल्क से जो बनाया जाता है। तो ये क्रीम सेपरेटर मशीन भी आपका अपकेंद्रीय बल विधि पर काम करती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि जैसे आप सीधे रोड पर जा रहे हैं तो सीधी रोड पर आप बहुत अच्छे से स्पीड में जा सकते हैं, लेकिन अगर कहीं पर कोई टर्न आया तो टर्न आने पर अगर आप अपनी स्पीड कम नहीं करेंगे, थोड़ा सा अपनी बॉडी को लीन नहीं करेंगे, थोड़ा झुकाएंगे नहीं, तो क्या होता है, आप गिर जाते हैं। अगर इतनी स्पीड से आप यहां जाएंगे तो आप आगे कहीं पर जो है गिरे हुए दिखेंगे। लेकिन आप क्या होता है, जब कोई चौराहा आता है, जब कोई सर्कुलर पाथ आता है, तो आप अपनी बॉडी को थोड़ा सा लीन भी करते हैं। मतलब क्या करते हैं, आप अपनी बॉडी को थोड़ा सा इस तरफ झुकाते भी हैं। क्यों झुकाते हैं? क्योंकि बेसिकली वहां पर सेंट्रीफ्यूगल बढ़ जाता है। अब सेंट्रीफ्यूगल बढ़ेगा जब आप सर्कुलर पाथ पर घूम रहे हैं तो आप वहां पर तेजी से निकालेंगे तो सेंट्रीफ्यूगल आपको गिरा देगा। इसलिए जो है रेलवे ट्रैक्स भी बनाए जाते हैं कहीं पहाड़ों पर, तो उनको थोड़ा सा झुका के रखा जाता है एक तरफ कि सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल, अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल जो है नियमित रहें, बैलेंस्ड अवस्था में रहें और उसके कारण कोई भी हानि ना हो। तो इसलिए आप जो है सर्कुलर पाथ पर मूव होते हुए स्पीड भी कम कर लेते हैं, थोड़ा झुक भी जाते हैं। तो ये सारी चीजें किसके कारण होती हैं? तो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल के कारण होती है। तो जब भी कोई वस्तु जब सर्कुलर पाथ पर मूव करेगी तो उसको जो बाहर ले जाने वाला फोर्स है वो है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और उस पर अंदर लगने वाला जो फोर्स है वो है सेंट्रीपिटल। जब सेंट्रीपिटल होगा तभी सेंट्रीफ्यूगल होगा, इसलिए इसको क्या कह दिया गया, स्यूडो कहा गया है। स्यूडो का मतलब जो असल में नहीं है, वास्तविक फोर्स नहीं है। अब देखा जाए तो आपको अगर पेपर में आ जाए लिखने मेंस एग्जाम्स में कि भाई सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल में डिफरेंस बता दो, तो भाई अभिकेंद्रीय बल और अपकेंद्रीय बल में हम देख लेते हैं। ये है अभिकेंद्रीय बल ये है अपकेंद्रीय बल। तो ये जो है आप क्या कहेंगे, if a object travels at a uniform speed in a circular path it is called centrifugal force. तो सबसे पहले क्या लिख दीजिए, यहां परिभाषा लिख दीजिए। यहां पर हिंदी वाले भी घबराइए नहीं, इंग्लिश में अगर मैं आंसर्स दे देता हूं तो उससे कोई वो नहीं है, आप भी लिख सकते हैं, बस ध्यान से समझना है। देखिए मेन चीज है समझने के लिए, भाषा जो होती है वो आप आसानी से लिख सकते हैं, लेकिन मेन चीज है कॉन्सेप्ट को। तो देखा जाए तो भाई अभिकेंद्रीय बल क्या है, अगर कोई वस्तु किसी भी एक नियमित गति से एक किस पे चल रही हो, एक वृत्ताकार मार्ग पर चल रही हो, तो उसके अंदर क्या होता है, तो उसके अंदर जो बल लग रहा होता है वो होता है अभिकेंद्रीय बल। If an object moving in a circular and experience an outward force, then this force is called centrifugal force. अब देखिए अपकेंद्रीय बल में क्या लिखेंगे, तो अपकेंद्रीय बल में डेफिनेशन ये आएगी, पहला डिफरेंस कि जब कोई वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर चल रही होती है तो एक बल उसको बाहर की ओर लग रहा होता है, उस बाहर पे लगने वाले बल को आप अपकेंद्रीय बल कहते हैं, जो अंदर की ओर लग रहा है उसे अभिकेंद्रीय बल कहेंगे। वो अभी है, ये अप है। The object has the direction along the center of the circle from the center approaching the object. यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, the object has the direction along the center of the circle from the object approaching the center. मतलब इसमें जो है डायरेक्शन की बात करें, दिशा देखिए, इसकी दिशा क्या होगी, ये वस्तु आगे चली जाएगी, ये वस्तु इस तरीके से निकल जाएगी, एक इसके अंदर जो बल लग रहा है वो केंद्र की ओर लग रहा है, एक बाहर की ओर लग रहा है, तो एक जो चीज है आप वो कह सकते हैं। इसके अलावा mud flying of a tyre, मतलब आपने देखा होगा कीचड़ उछलते हुए, कभी बरसात के दिनों में आप गाड़ी देखेंगे तो गाड़ी चलती है तो कीचड़ उछलते हुए चलती है, तो जो मड फ्लाई होती है, जो कीचड़ उछलती है, वो किसके कारण उछलती है, तो सेंट्रीफ्यूगल के कारण उछलती है। A satellite orbiting a planet, एक सैटेलाइट जो अर्थ के आसपास घूम रही है, चाहे जियो स्टेशनरी हो चाहे पोलर ऑर्बिट सैटेलाइट्स हो, ये सारी चीजें कैसे घूम पा रही हैं, तो एक बल के कारण कि पृथ्वी के आसपास चक्कर लगा रही हैं। ये सैटेलाइट्स क्या हैं, तो ये सैटेलाइट पर भी लग रहा है सेंट्रिपिटल फोर्स, अभिकेंद्रीय बल। तो ऐसे दो तीन जो चीजें आप लिख सकते हैं, इनको डिफरेंस बता सकते हैं। तो होप ये चीज समझ में आई होगी आपको। तो यहां से जो सेंट्रिपिटल फोर्स का फॉर्मूला था वो मैंने शुरू में ही बता दिया था, F is equals to M V square by R होता है, बस इसको याद रख लीजिए, बाकी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। आज के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को आंसर जरूर देने हैं, तो इनको जरूर ट्राई करिए। एक एक करके क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो ये है कि what could be the reason a car moving on a horizontal road get thrown out of a road while taking a turn. अगर कोई कार जो है वो आपका सीधी दिशा में चल रही है, लेकिन क्या हो रहा है, जब वो टर्न ले रही है तो बाहर फेंक जा रही है। क्या क्षैतिज गाड़ी सड़क पर चलती कार मोड़ लेते समय सड़क से बाहर फेंकने का कारण हो सकता है कि वो बाहर क्यों फेंका जा रही है, उसका कारण क्या है? Due to the reaction of the ground, जमीन की प्रतिक्रिया के कारण, due to rolling frictional force between tyre and road, tyre और सड़क के बीच घर्षण बल लुढ़कने के कारण। इसके अलावा बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा। इसके अलावा due to lack of sufficient centripetal force, पर्याप्त अभिकेंद्रीय बल के अभाव के कारण। तो इसमें मुझे लगता है ये कुछ अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया है, तो ये तो बनेगा ही, तो इसका आंसर जरूर देना है आपको। और आप लोगों के आंसर्स जो हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, आप लोगों को समझने भी आ रहा है या नहीं आ रहा है, कमेंट बॉक्स में मैं रोज़ाना बोलता हूँ, नहीं भी आ रहा है तो लिखिए, वहाँ पे गलत भी ऑप्शन आ रहा है तो भी ट्राई करिए। जितने स्टूडेंट्स देख रहे हैं एक बार कोशिश तो करिए, अगली क्लास में तो मैं इनका सॉल्यूशंस बताता ही हूँ। अगर आपके गलत भी होंगे तो उन चीज़ों को हम सुधारेंगे, लेकिन please do comment in the comment section. इसके बाद देखिए, a stone tied to a string is rotating in a circle. If a string cut, the stone flies away from the circle because. एक तार से बंधा हुआ एक पत्थर एक वृत्त में घुमाया जाता है, यदि डोरी को काटा जाता है तो पत्थर वृत्त से दूर उड़ जाता है, क्योंकि a centrifugal force act on the stone, एक अपकेंद्रीय बल पत्थर पर लग रहा है। ऑफ इट्स इनर्शिया, इसकी जड़ता के कारण एक अभिकेंद्रीय बल पत्थर पर कार्य करता है। Centripetal force act on the stone. इसके अलावा the reaction of the centripetal force, अभिकेंद्रीय बल की अभिक्रिया। तो ये मैंने बार बार समझा है, तो गलती मत करिएगा, आंसर करिए। इसके अलावा a tachometer is a device to measure, tachometer मापने के लिए एक उपकरण है। Gravitational force, speed of rotation, surface tension या आपका स्प्रिंग में तनाव या टेंशन इन स्प्रिंग। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, a body moves with a constant speed along a circle, then एक पिंड एक वृत्त के अनुदिश नियत चाल से गति करता है तो क्या होगा? No work is done on it, there is no acceleration produce in the body, no force act on the body, या फिर आपका शरीर पर निरंतर वेग होता रहेगा, मतलब the body has constant velocity, शरीर में निरंतर वेग होता है। तो इनमें से जो भी आपको लग रहा है आंसर जरूर करिए। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, the force keeps the body moving in a circular motion, पिंड को वृत्ताकार गति में गतिमान रखने वाला बल कौन सा है? सेंट्रिपिटल है, सेंट्रीफ्यूगल है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी है, केंद्राभिमुख शक्ति है या केंद्र अपसारक है, गुरुत्वाकर्षण बल है या प्रतिक्रिया बल है। इसका आंसर जरूर दीजिए। तो होप ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, समझने आ गया होगा। जो भी कोई भी तरह का डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए और आंसर जरूर दीजिए। जितने भी क्वेश्चंस हैं अगर छूट भी गए हैं तो वापस से पॉज करिए, क्वेश्चन को ट्राई करिए, दो तीन मिनट सोचिए, जो भी लग रहा है भले लेक्चर के बाद आंसर करिए, लेकिन आंसर जरूर करिए। जो भी लोग देख रहे हैं, जो सीरियसली जो अभी नेक्स्ट पीएससीज को टारगेट कर रहे हैं, मेरे साथ जितने स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, चाहे वो मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो चाहे प्रीलिम्स के लिए, तो do comment in the comment section, जो भी आपको लग रहा है वो भी आप जरूर बताइए। तो होप इतनी चीज आपको क्लियर हो गई होंगी। Thank you very much for watching this, have a great day.